हाय एवरीवन, मैं sarita Sarita foodmagic से आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए masala arbi ki sukhi sabji और साथ में पूरियाँ। मैंने यहाँ 500 ग्राम अरबी ली है, उनको अच्छे से उबाल कर थ्री विसल में और छील कर प्रेस कर रही हूँ हथेली की सहायता से। एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में कुकिंग ऑयल डालकर उसको अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून अजवाइन। कलर चेंज होने देंगे अजवाइन का और साथ में डाल देंगे प्याज। मैंने यहाँ दो बड़े प्याज लिए हैं और इनको अब लाइट पिंक होने तक भुनने देंगे। प्याज का कलर चेंज होने तक, लाइट पिंक होने तक हम इसमें इसको चलाते रहेंगे और फिर डालेंगे अब हम इसमें टमाटर। मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिए हैं। सूखी सब्जी को अच्छी सी बनाने के लिए उसमें हमारे टमाटर प्याज जाते हैं। यहाँ लिया मैंने आधा इंच अदरक का टुकड़ा बारीक चॉप करके, पाँच से छः हरी मिर्च, इनको थोड़ा फ्राई करेंगे, फिर इसमें डालेंगे मसाले। तो यहाँ मैंने अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक लिया है, वन टेबल स्पून हल्दी, वन टेबल स्पून धनिया powder, one tablespoon chilli powder. यहाँ पर हमें टमाटर को अच्छे से पकने देना है और सारे मसाले अच्छे से भून सभी मसाले अच्छे से कुक करने हैं और मसालों को ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे ताकि मसाले कढ़ाई में लगे नहीं। और जब तक टमाटर अच्छे से कुक नहीं हो जाते तब तक हमें इसको चलाते रहना है और मसाले अपना ऑयल रिलीज़ कर देंगे तो हमारे मसाले अच्छे से भुन जाएंगे। तो इस पर थोड़ी देर लीड लगा के रख देते हैं, दो से तीन मिनट। दो से तीन मिनट के बाद हमारे मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं। अब इनको चलाते हुए हम इनको एक बार फिर इसमें डालेंगे हम अपने सूखे अरबी जो हमने छील कर पहले ऑलरेडी प्रेस करके हथेली की सहायता से रखी हुई है। अब इनको चलाएंगे, मसाले इसमें अंदर तक ऑब्जर्व हो जाएंगे तब तक हमने इसको पकाना है। छः से सात मिनट टू मीडियम फ्लेम पर हमने इसको कुक करना है ताकि जितने भी मसाले हमारे अच्छे से इसके अंदर चले जाएं। आइए साथ साथ हम पूरी की तैयारी भी कर लेते हैं। हम यहाँ बनाएंगे इसके साथ पूरी। हमारे घर में जब भी हरी, जब भी अरबी की सूखी सब्जी बनती है तो साथ में पूरियों की डिमांड होती है। तो मैंने यहाँ पे आटा गूंद लिया था। आटा गूंद के बीस मिनट रेस्ट के लिए रखा और उसके बाद मैंने यहाँ पे तल लिए हैं पूरियाँ। ऑयल पहले गरम करेंगे, ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए तभी हमारी पूरियाँ फूली फूली बनती हैं। मैंने इसमें पूरी डाली और पूरी डाल के हल्के से प्रेस किया। देखिए कैसे भटूरे की तरह पूरियाँ फूल गई हैं।
अब इसको पलट पलट कर सेकेंगे। अच्छे से कलर आ जाने पर, अच्छे से इसका जो कलर थोड़ा सा अच्छा आ जाए पूरी के ऊपर, तो हमने इसको फ्राई करना है पलट पलट कर। देखिए हमारी पूरी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट कीजिएगा और जो मेरे चैनल पे पहली बार आया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.